Hello student, welcome back to my channel com से गीता। तो आज का टॉप जो टॉपिक है आपका भूपेन_खक्कर है और गुलाम मोहम्मद शेख है, जो ये दोनों ही कलाकार बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको याद रखिएगा। बाकी मैंने बहुत अच्छे से इसको लिखवाया है, तो बहुत अच्छे से इसको ध्यान से पढ़िएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं भूपेन_खक्कर से। तो भूपेन_खक्कर का पहले यहाँ पर देख लेते हैं, टाइम पीरियड है वो 1934 से 2003 है। पहले इनका हम जन्म देखते हैं, तो जन्म इनका कहाँ हुआ है, मुंबई में हुआ है। तो कलाकार का यहाँ पे जन्म स्थान भी पूछ लिया जाता है, यहाँ पर ये भी पूछ लिया जाता है कि कहाँ के कलाकार हैं, तो आप बता सकते हैं मुंबई, ठीक है। तो ये हो जाएंगे मुंबई के 1934 में, ठीक है। अब हम बात करते हैं इनकी शिक्षा। तो इनकी जो शिक्षा हुई है यानी कि स्नातक जो किया है जे जे स्कूल से किया है, यहाँ पर मुंबई से ही किया है, ठीक है। और इनका जो स्नातक हुआ है वो किस में हुआ है, बीकॉम में हुआ है। इन्होंने कोई भी यहाँ पर कॉलेज यूनिवर्सिटी से कोई भी कला की शिक्षा नहीं ली है। बाकी अगर हम बात करते हैं डिप्लोमा की, तो डिप्लोमा इन्होंने किया है द्विवर्षीय का, किसमें डिप्लोमा किया है, एमएस विश्वविद्यालय से किया है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, दो पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये बता देते हैं कि भूपेन_खक्कर एक स्वयं प्रशिक्षित कलाकार थे। ये दो आपके जो पॉइंट है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि यहाँ पर एमएस विश्वविद्यालय से इन्होंने द्विवर्षीय डिप्लोमा प्राप्त किया था। दूसरा पॉइंट है कि ये एक क्या है, मतलब स्वयं प्रशिक्षित कलाकार हैं, ठीक है। चलिए तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे भूपेन_खक्कर, ये तो बता ही दिया है। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे बड़ौदा ग्रुप के ये उन्नीस सौ सत्तावन के यहाँ पर बड़ौदा ग्रुप जो है 1957 का ये क्या है, एक सदस्य थे, ठीक है। तो इसको भी याद रखिएगा। बाकी हम बात करते हैं जो इनके मित्र हैं कौन, गुलाम मोहम्मद शेख। तो गुलाम मोहम्मद शेख भी आपके कलाकार हैं, इसको भी पढ़ा देंगे। तो इनके साथ यहाँ पर मिलकर वृश्चिका का प्रतिका जो पत्रिका है उसका संपादन किया था, ठीक है। इसका जो संपादन किया है तो इनके साथ मिलकर किस मतलब जो है किसने, मतलब है तो यहाँ पर गुलाम मोहम्मद शेख की, तो यहाँ पर इनके साथ मिलकर यहाँ पे वृश्चिका पत्रिका का संपादन किया था, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो भूपेन_खक्कर हैं ये कैसे मतलब जो है जासूसी उपन्यासों के प्रेमी या फिर लवर थे, यानी कि जो जासूसी उपन्यासकार हैं उनके ये बहुत ही ज़्यादा उसको मतलब पसंद करते थे, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। बाकी देखो ये जो पॉइंट है बहुत अच्छे से याद रखिएगा। बड़ौदा ग्रुप के ये हैं तो उन्नीस सौ सत्तावन के ये सदस्य थे, ये स्वप्रशिक्षित कलाकार थे, याद रखिएगा। बाकी ये याद रखना है कि गुलाम मोहम्मद शेख की जो इनकी पत्रिका है किसकी, वृश्चिका, उसका संपादन इनके साथ मिलके किया था और ये जासूसी उपन्यास के लवर थे, ठीक है। चलिए तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे 1960 में, तो यानी कि 1960 में राम कुमार के दृश्य के चित्रों से प्रभावित थे। देखो सारी चीज़ें अलग हैं, अलग हैं, इसको मिक्स मत करिएगा। इनके जो मित्र थे गुलाम मोहम्मद शेख, उनके साथ तो वृश्चिका पत्रिका का संपादन किया था। दूसरी चीज़ है राम कुमार, तो राम कुमार के दृश्य चित्रों से ये प्रभावित थे, ठीक है। ये दूसरे हैं कलाकार, तो इनके अलग याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पर इनकी जो एकल प्रदर्शनी हुई थी वो कहाँ हुई थी, मुंबई में हुई थी, 1965 में हुई थी, ठीक है। तो यहाँ नहीं कि याद रखिएगा कि 1960 में ये किससे प्रभावित थे, मतलब जो है दृश्य चित्रों से राम कुमार से प्रभावित थे, ठीक है। तो दूसरी चीज़ याद रखना कि यहाँ पे जो इनकी एकल प्रदर्शनी हुई है वो मुंबई से हुई है। अब हम बात करते हैं कि 1963 में, 1963 में यहाँ पे जो इनकी जो मतलब मीटिंग यानी कि जो मुलाकात हुई थी यहाँ पर, यानी कि वो किससे मिले थे, इंग्लिश पॉप चित्रकार हैं जिम डोनावेन, ठीक है। तो जिम डोनावेन है, उनसे इनकी मुलाकात हुई थी और यहीं से ही, यहीं से भूपेन_खक्कर जो है बाजार में बिकने वाली जो प्रतिमाएं और देवताओं की छिपी हुई जो छवियां होती हैं तथा कैलेंडरों से इन्होंने कोलाज बनाना प्रारंभ किया था, ठीक है। तो ये भी चीज़ याद रखिएगा, ये पॉइंट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिएगा कि भूपेन_खक्कर जो है यहाँ पे बाजार में बिकने वाली कौन सी प्रतिमाओं, देवताओं और छिपी हुई जो छवियां होती हैं उनके कैलेंडरों से कोलाज बनाना प्रारंभ किया था। तो ये तो पता ही है कि कोलाज क्या होता है, तो इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको बता दिया है, ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर मैंने पहले ही बताया है कि यहाँ पे कलाकारों की विशेषताएं आप बहुत अच्छे से याद रखिएगा। तो अब हम, अब हम आगे पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं कि इन्होंने अपनी कलाकृति में, जैसे कि ये तो आप लोगों ने देख लिया कि मतलब किसका किसका जो है वो यूज़ करते थे, ठीक है। तो यहाँ पे राम कुमार जो है, जो मतलब बाजार में बिकने वाली कोई प्रतिमाएं, देवताएं जो होती हैं उसकी छवि कैलेंडरों के साथ कोलाज बनाना प्रारंभ करते थे। तो इन्होंने इनकी कलाकृतियों में आपको देखने को मिल जाएगा पोस्ट कार्ड, चार्ट, कैलेंडर, लघु चित्र और सिनेमा तथा चाय की दुकान पर जो टंगे रहते हैं उनके चित्रों का यहाँ पर अधिक उन्होंने प्रयोग किया है, ठीक है। तो इसको भी याद रखिएगा, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितने हैं बाकी तो एक ही बात है, लेकिन यहाँ पर जितने भी आपको मैंने पॉइंट बताया है उसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा। चलिए तो अब हम बात करते हैं कि इनके चित्रों में सर्वाधिक प्रभावशाली जो है कौन, श्रीनाथ जी के आधार पर बने संयोजन है। यानी कि जो इनके चित्र हैं जो सर्वाधिक जो प्रभावशाली हैं तो जो श्रीनाथ जी हैं उनके आधार पर उनका कंपोजिशन है, ये कह सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि इनमें से ये चित्र एक बड़ी आकृति और चारों ओर, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इनके चित्र में केंद्र में एक बड़ी आकृति और चारों ओर छोटे आकृति चिपका देते थे। यानी कि आप इनकी पिक्चर्स देखेंगे तो यहाँ पर जो एक पिक्चर्स होती है छोटी छोटी आकृति आपको देखने को मिलेगी, यहाँ पर उसको चिपका देते थे, ठीक है। चलिए तो और यहाँ पर ये भी बता देते हैं कि जो खाली स्थान रह जाता था वहाँ पर क्या लिखते थे, राम राम का नाम लिखते थे, ठीक है, राम का नाम लिखते थे।
चलिए, तो ये है, ये देखो ये भी पूछ सकते हैं कि यहाँ पर भूपेन रंग जो मतलब भूपेन_खक्कर हैं उनकी रंग योजना कैसी थी, तो आप लोग बता सकते हैं आसानी से कि इनकी रंग योजना कैसी हो जाएगी, चटक रंग, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा कि इनकी रंग योजना कैसी है, चटक रंग है, ये भी याद रखना। बाकी हम बात करते हैं कि इनकी तुलना, इनकी तुलना किससे करी जाती है, डेविड हॉकनी से की जाती है, जो क्या है, एक ब्रिटिश कलाकार थे, ठीक है। डेविड हॉकनी से इनकी तुलना करी जाती है क्योंकि डेविड हॉकनी के भी इनकी जो रंग योजना है उनकी भी चटक है, ठीक है। तो इनकी जो तुलना करी जाती है किससे करी जाती है, डेविड हॉकनी से करी जाती है, जो एक क्या है, ब्रिटिश कलाकार हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यहाँ पे कह रहा है कि यहाँ पर जो हिंदू आधुनिक पॉप कलाकार यानी कि जो भूपेन_खक्कर हैं, ये भूपेन_खक्कर आधुनिक पॉप कलाकार माने जाते हैं, ठीक है। क्या माने जाते हैं, आधुनिक पॉप कलाकार माने जाते हैं। अब हम बात करते हैं कि इनका जो अधिक समय, जो सबसे ज़्यादा अधिक समय जो इनका स्पेंड हुआ था, टाइम जो हुआ था, वो ब्रिटिश कलाकार कौन है, हॉवर्ड हॉडकिन है। इनके साथ इन्होंने टाइम स्पेंड ज़्यादा किया था क्योंकि ये जो है इनके एक प्रोफेशनली तरीके से ये एक मतलब जो है मतलब इनके साथी थे, ठीक है। तो ये चीज़ है, ये भी याद रखिएगा। बाकी हम बात करते हैं, देखो ये कुछ कुछ भी पूछ सकता है कि यहाँ पर कौन सा ऐसा कलाकार था जो यहाँ पे हॉवर्ड हॉडकिन के साथ अधिक समय व्यतीत किया था, तो भूपेन_खक्कर हैं, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। दूसरा पॉइंट है यहाँ पर आधुनिक पॉप कलाकार जो है प्रथम आधुनिक कलाकार के रूप में कौन जाना जाता है, तो आप बता सकते हैं भूपेन_खक्कर हो जाएंगे। बाकी इनकी जो रंग योजना है कैसी है, तो बिल्कुल यहाँ पर चटक हो जाएगी। बाकी देखो ये वाला पॉइंट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ये जो है कलाकार भूपेन_खक्कर यहाँ पर समलैंगिक यानी कि होमोसेक्सुअल कलाकार हैं, ठीक है। ये कौन से कलाकार हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा कलाकार है जो समलैंगिक कलाकार है, तो आप बता सकते हैं कौन, तो आपका भूपेन_खक्कर हो जाएगा। अब हम बात करते हैं कि देखो भू, भूपेन_खक्कर जो हैं इन्होंने यहाँ पे समलैंगिकता के आधार पर इन्होंने चित्र भी बहुत सारे बनाए हैं, यहाँ पर सीरीज भी बनाई है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं यहाँ पे पुरस्कार हैं, तो पुरस्कार देखते हैं। जो पुरस्कार तो सभी के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो सभी याद रखिएगा। तो हम बात करते हैं कि 1984 में इनको पद्मश्री बा कालिदास का सम्मान पुरस्कार प्राप्त हुआ है, ठीक है। किसको यहाँ पर पद्मश्री बा कालिदास सम्मान पुरस्कार प्राप्त हुआ है। और 1986 में यहाँ पर एशियाई की पर, जो परिषद की स्टारर फाउंडेशन फेलोशिप भी इनकी मतलब जो है प्रमुख कलाकृति नहीं है, इनको मिली थी, ठीक है। तो या, याद रखिएगा। चलिए तो ये भी हो गया। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट है आपका दो, ये चीज़ पॉइंट याद रखिएगा, 1986 में यहाँ पे एशियाई परिषद की स्टार फाउंडेशन फेलोशिप यहाँ पर मिली थी, ठीक है। इनकी यहाँ पे प्रमुख कलाकृतियाँ ये वाली हैं, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, स्टारर फाउंडेशन फेलोशिप मिली थी। अब हम बात करते हैं कि 1981 में you can not please all, यानी कि हम किसी को खुश नहीं रख सकते, या तुम कभी मतलब तो तुम सभी को खुश नहीं रख सकते, ठीक है, तो यहाँ पे you can you can't not please all, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पिक्चर्स आप देख सकते हैं। यहाँ पे भूपेन_खक्कर की है, यू कांट प्लेज ऑल है, जो हम मतलब तुम किसी को खुश नहीं रख सकते, मतलब सबको खुश नहीं रख सकते हैं। ठीक है, तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। देखो यहाँ पर आपको मैंने बताया कि थी कि मतलब छोटी छोटी आकृतियाँ यहाँ पर चिपका देते थे, यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये देखो ऐसे ही ये पिक्चर्स बनाते थे, आप लोगों को पिक्चर्स देखते ही पता लग जाएगा कि भूपेन_खक्कर की कैसे पिक्चर्स बनाते थे, कैसे क्या है। तो ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। इनका आपका जो कंपोजिशन है इसी टाइप से ही मिल जाएगा। चलिए तो अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे जहांगीर आर्ट गैलरी में इन्होंने जो ये जो आप पिक्चर देख रहे हैं, ये वाली, ये जो पिक्चर देख रहे हैं यू कांट प्लेज ऑल वाली, ये कहाँ पर है? इन्होंने यहाँ पर जो प्रदर्शित की थी, मतलब किसमें, जहांगीर आर्ट गैलरी में इन्होंने प्रदर्शित किया था। ये एक छह कलाकारों की प्रदर्शनी थी और ये एक प्रथम चित्र था, ये भी याद रखिएगा, जिसने मौन इच्छाओं को भूपेन ने स्वतंत्रता प्रदर्शित किया। यानी कि जो है ये एक समलैंगिक कलाकार थे। ये चीज़ आपको मतलब जो पहले इन्होंने किसी को नहीं बताया था, लेकिन जब इन्होंने जब किसी को पता चला या किसी को नहीं, इन्होंने अपनी इच्छाओं का मतलब एकदम पूरा जब पिक्चर बनाई, सब लोग को पता लग गया, तो वो एकदम फ्री हो गए। बहुत ज़्यादा इनको कोई कोई भी कोई भी कलाकार ऐसा होता है तो उसको तो कोई भी इंसान होता है तो उसको तो लगता ही है। तो इन्होंने अपनी जो मौन इच्छा यानी कि जो दबा के रखी थी वो बिल्कुल एकदम यहाँ पर एकदम पूरे एकदम मतलब ये है फ्री हो गए, एकदम स्वतंत्र हो गए कि यहाँ पर मुझे कोई भी वो भी नहीं है, तो आराम से ये अपनी इच्छाएं मतलब जो है अपनी पिक्चर्स बना सकते थे। तो यहाँ पर है, यहाँ पे 1986 में यहाँ पे two man in Banaras, two man in Banaras है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी पिक्चर। तो यहाँ पे समलैंगिकता, यहाँ पे समलैंगिकता को दर्शाने वाला चित्र है। ये टू मैन इन बनारस वाला जो चित्र आप देख रहे हैं ये समलैंगिकता को दर्शाने वाला एक चित्र है, ये भी इसी ज़्यादा इसलिए इम्पोर्टेंट है ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो आपको पॉइंट बताए हैं उसको बहुत अच्छे से आप याद करिएगा, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे एक जो ट्रक चित्र है, यहाँ पर एक श्रृंखला बनाई। तो ट्रक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इन्होंने एक चित्र श्रृंखला बनाई है जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वाली भी। और यहाँ पे जनता वॉच रिपेयरिंग, तो यहाँ पे जनता वॉच रिपेयरिंग है, ये भी इम्पोर्टेंट है। टाइगर एंड स्टैग है, ये एक है। एक जलेबी खाता आदमी है या मैन ईटिंग जलेबी है, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। एक एंड है बार्बर शॉप है, इसको भी याद रखिएगा। देखो दो तीन पिक्चर्स आपको बता देती हूँ जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे टू मैन इन बनारस वाली है और एक यहाँ पे यू कांट प्लेस ऑल है ये वाली, और एक यहाँ पे जलेबी खाता आदमी है, मैन ईटिंग जलेबी, और एक है बार्बर शॉप, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा जो आपको बताया है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको याद रखिएगा। Interior of the Hindu temple, ठीक है, यहाँ पर नियर रेड फोर्ट है। View from you view from a tea shop, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। Man with a plastic flowers most important है ये वाली, a man with a plastic flowers है, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मैं एक चीज़ और बता देती हूँ दूसरा आर्टिस्ट स्टार्ट करने से पहले। तो यहाँ पर याद रखिएगा कि भूपेन_खक्कर, याद रखिएगा, एक स्व प्रशिक्षित कलाकार हैं। दूसरी चीज़ याद रखना कि इनकी जो रंग योजना है वो कौन सी है, सभी स्टूडेंट बताइएगा कि इनकी रंग योजना कैसी है, तो बिल्कुल यहाँ पर है चटक हो जाएगी। और यहाँ पर याद रखिएगा कि जो मतलब कौन से कलाकार से दृश्य चित्र, कौन से ऐसे कलाकार थे जो इनके दृश्य चित्रों से प्रभावित थे, वो कौन से कलाकार हैं, राम कुमार हो जाएंगे, ठीक है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर पूछता है कि कौन से ऐसे मित्र थे जिन्होंने वृश्चिका चित्र, वो वृश्चिका पत्रिका है उसका साथ संपादन किया था, तो आप बता सकते हैं गुलाम मोहम्मद शेख थे, ठीक है। तो ये चीज़ छोटी छोटी चीज़ है, उसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा। बाकी ये है कि कौन से ऐसे पूछ जाता है कि कौन से ऐसा ब्रिटिश कलाकार है जिनकी तुलना जिनकी तुलना मतलब कौन से कलाकार से करी जाती है, कौन से ब्रिटिश कलाकार से करी जाती है, तो आप बता सकते हैं डेविड हॉकनी, ठीक है। तो डेविड हॉकनी से की जाती है। और यहाँ पर एक पॉइंट और पूछ सकता है कि यहाँ पर कौन सा ऐसा कलाकार है जो समलैंगिकता के आधार पर उन्होंने चित्र बनाए थे, तो आप बता सकते हैं भूपेन_खक्कर। और तीसरी चीज़ है यहाँ पर पूछ सकता है कि यहाँ पर जो मतलब जो कलाकार हैं कौन से, मतलब जो मित्र मित्र तो पता है कि यहाँ पर कौन से थे, गुलाम मोहम्मद शेख हैं, और रंग योजना इनकी चटक है, तुलना इनकी डेविड हॉकनी से करी गई है। तीसरी चीज़ यहाँ पर पूछ सकता है कि जो कलाकार, ऐसा कौन सा कलाकार है जो यहाँ पर आधुनिक कला मतलब आधुनिक पॉप कलाकार के रूप में जाना जाता है, तो आप बता सकते हैं भूपेन_खक्कर हैं, ठीक है। तो ये चीज़ पॉइंट आपको मैंने बता दिए हैं, तो उसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा। तो मुझे लगता है कि आप भूपेन_खक्कर से एक भी पॉइंट छूटेगा, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट हम पढ़ते हैं यहाँ पे गुलाम मोहम्मद शेख। तो गुलाम मोहम्मद शेख के बारे में पढ़ते हैं, जो इनका जो टाइम पीरियड है वो कौन सा है आपका 1937 है। ये वर्तमान में अपनी ही पत्नी के साथ यहाँ पर बड़ौदा में रहते हैं और इनकी पत्नी का नाम कौन क्या है, नीलिमा शेख। तो इनका पहले हम देख लेते हैं जन्म है, तो जन्म कौन सा है यहाँ पे 1937 में सुरेंद्र नगर यहाँ पर गुजरात में हुआ है, ठीक है। और वर्तमान ये कहाँ रहते हैं, तो बड़ौदा। इनका जीवन साथी कौन है यहाँ पे, पत्नी है जो नीलिमा शेख हैं, वो किसके लिए जानी जाती हैं, तो नीलिमा शेख भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, उसको भी कलाकार आपको करा देंगे। बाकी नीलिमा शेख है यहाँ पे पेंटिंग, इंस्टॉलेशन और थिएटर शो मतलब जो डिज़ाइनिंग है, ठीक है, ये डिज़ाइनिंग लिखा हुआ है। और यहाँ पे जो बच्चों की किताबों के जो, जो चित्र होते हैं उसके भी उसका डिज़ाइन भी करती थी, ठीक है। तो ये चीज़ भी याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है नीलिमा शेख। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट है। चलिए तो यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे रॉयल कॉलेज ऑफ आर्ट, यानी कि जो इनकी शिक्षा हुई है वो यानी कि कहाँ से हुई है, royal college of art London से हुई है। बाकी ये जो शिक्षक हैं गुलाम मोहम्मद शेख हैं, जो शिक्षक थे कहाँ के थे, ये वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा कि गुलाम मोहम्मद शेख कहाँ के शिक्षक है, एमएस विश्वविद्यालय बड़ौदा के हो जाएंगे, ठीक है। तो ये भी पॉइंट याद रखिएगा। तो अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मतलब नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। यहाँ पे 1987 में 2000 तक यहाँ पे ये शिकागो आर्ट इंस्टीट्यूट में ये एक विजिटिंग प्रोफेसर भी रहे हैं, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा यहाँ पे, क्योंकि काफ़ी टाइम तक रहे थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 1987 तक ये 2000 तक, ठीक है, 2000 तक यहाँ पे Chicago art institute visiting professor के रूप में ये रहे। तो यहाँ पर आप बात करते हैं गुलाम मोहम्मद शेख। देखो ये तो आपके क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि कौन सा कलाकार किस रूप में जाना जाता है, कौन मूर्तिकार है, कौन चित्रकार है, कौन छापाकार है, कौन चित्रकार, मूर्तिकार, छापाकार तीनों ही है, कौन लेखक, कौन कला समीक्षक कौन है, ये चीज़ बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो इसको बहुत याद रखिएगा। तो यहाँ पे जो गुलाम मोहम्मद शेख है तो इनके चित्रकार हैं वो कौन हो जाएंगे, लेखक हो जाएंगे, और यहाँ पे कला सम जो है कला समीक्षक हो जाएंगे या कला समालोचक, ठीक है। तो मतलब कुछ भी कह सकते हैं, कला समु वो समालोचक या फिर कला समीक्षक। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे जो 1969 और 73 के यहाँ पर इन्होंने वृश्चिका पत्रिका का संपादन किया था। कौन से सन में, यहाँ पे 1969 से 73 तक यहाँ पर इन्होंने वृश्चिका पत्रिका का संपादन किया था। और ये भी याद रखिएगा कि यहाँ पे किसके साथ मिलके किया था इन्होंने, किसके साथ मिलके, भूपेन_खक्कर। तो इनके जो मित्र थे भूपेन_खक्कर। चलिए तो यहाँ पर बात करते हैं ये कबीर दास से अधिक प्रभावित थे, यानी कि जो कबीर दास से अधिक प्रभावित थे तो इसीलिए इन्होंने यहाँ पर जो कवियों को और यहाँ पे जो कबीर दास के शब्दों के बीच की एक रिश्ता बनाया और वर्णमाला श्रृंखला पर भी इन्होंने काम किया था। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि कहत कबीर वाला आपने सुना होगा, तो यहाँ पे वही चीज़ है कि इन्होंने मतलब इस पर एक चित्र श्रृंखला भी बनाई है, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे प्रथम एकल प्रदर्शनी, तो प्रथम एकल प्रदर्शनी यहाँ पर जो हुई है इनकी कहाँ हुई है, जहांगीर आर्ट गैलरी मुंबई में हुई थी, ठीक है। तो इनकी कहाँ हुई है, जहांगीर आर्ट गैलरी मुंबई। तो यहाँ पे जो ग्रुप है यहाँ पे 80-90 के सक्रिय सदस्य थे, ठीक है। ये किसके यहाँ पे ग्रुप 89, दोनों की याद रखना, जल्दी से कमेंट करके दोनों को बताइए भूपे भूपेन_खक्कर कहाँ के सदस्य थे और यहाँ पे दूसरा कौन सा है, गुलाम मोहम्मद शेख, ठीक है। दोनों जल्दी से फटाफट बताइएगा। देखो आप लोग भी आंसर देते जाइएगा, देखो साथ साथ में पढ़ते जाएंगे तो आपको बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो कश्मीर किसका, ये है कोलाज बना है, ये किसमें बना है, आपका स्याही में बना है, ठीक है। ये आपका कश्मीर किसका है, ये आपका कोलाज बना है किसमें, आपका स्याही 2005 में बना हुआ है। नेक्स्ट है यहाँ पे मैम्पा मुंडी है, जो दुनिया का मध्य यूरोपीय नक्शा है, यहाँ पे मैम्पा मुंडी, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कहत कबीर जो नीली तस्वीर शीर्षक वाले इस प्राकृतिक दृश्य को चित्रित किया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में भी आ चुका है, तो इसको भी याद रखिएगा। चलिए तो कागज़ पर गुआश, ये जो है आपका यहाँ पे नेक्स्ट है जो आपकी कलाकृति, यहाँ पर कागज़ पर जो गुआश है 2003 में बनाया था, एक अचंभा देखा रे भाई, ठीक है। तो ये किस पे बना है? एक अचंभा देखा रे भाई आपका किस पे बना है? कागज पर गुआश पे बना है, 2003 में बना है। शहर बिकाऊ है, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये वाला भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे विक्टोरिया अल्बर्ट संग्रहालय लेप, ये जो है आपका मतलब ये जो बड़ी मिस्टेक हो जाती है, ये तो जानते ही हैं कि आपका लंदन है, ठीक है, लेफ्ट नहीं लंदन। चलिए, तो यहाँ पर है आपका शहर बिकाऊ है, ये विक्टोरिया अल्बर्ट संग्रहालय लंदन में है। बोलती सड़क है, ये भी ठीक ठीक है, स्मृति और संगीत के बीच मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिएगा, ये भी बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। ट्री ऑफ लाइफ, ये है आपका बडेरा आर्ट गैलरी नई दिल्ली में संग्रहित है। Tree of life most important है, ये भी याद रखिएगा। गोल्डन ड्रीम है, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लंबी लंबी अनुपस्थिति के बाद घर वापसी, ये ठीक है। यहाँ पे प्रतीक्षा और घुमक्कड़ के बारे में, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। निहारिका पहाड़ पर पेड़, ठीक है, ये निहारिका नहीं है, ये आपका मतलब जो निहारिका है ये आपका अलग है और ये पहाड़ पर पेड़ अलग है, ठीक है। यहाँ पे कॉमा लगना रह गया है तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। ये निहारिका अलग है और पहाड़ पर पेड़ ये अलग है, ठीक है, तो दोनों ही याद रखिएगा। जादूगर और फकीर, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्टोरी ऑफ अल्फ़ाबेट है। मेघदूत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये वाला याद रखिएगा। ये है कैनवास पर तैल रंग में बना हुआ है, ये क्या है, एक सीरीज़ है, ठीक है। तो ये जो मैंने आपको बताया है इसमें से बहुत अच्छे से याद रखिएगा। बाकी इनकी जो वृश्चिका है, इनका पत्रिका है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। दूसरी चीज़ है यहाँ पर जो मतलब जो क्या कहते हैं मेघदूत वाला, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिएगा। और यहाँ पर इसका ज़्यादा इतना इम्पोर्टेंट ये जो है आपको बताया है स्मृति, और एक है आपका यहाँ पे स्मृति और देखो ये चीज़ फिर से आपको रिपीट कर देती हूँ, एक मेघदूत वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा बहुत अच्छे से। एक है आपका यहाँ पर गोल्डन ड्रीम है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ट्री ऑफ लाइफ एक स्मृति और संगीत के बीच, ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक कहत कबीर वाला नीली तस्वीर जो है यहाँ पर, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। तो जो चीज़ आपको मैंने बताया है बहुत ज़्यादा अच्छे से याद रखिएगा। बाकी यहाँ पर है इतना ज़्यादा यहाँ पर नहीं है। चलिए, तो हाँ एक शिक्षक वाला ज़रूर याद रखिएगा, एक शिक्षक एम एस विश्वविद्यालय बड़ौदा, ठीक है। चलिए, तो ये चीज़ आपको पॉइंट बता दी है तो आप उसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा। बाकी हम देखते हैं पुरस्कार जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गुलाम मोहम्मद शेख के, जो पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ पे बात करते हैं कि राष्ट्रीय पुरस्कार इनको कब मिला था, तो 1962 में इनको राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था ललित कला अकादमी नई दिल्ली के द्वारा। पद्मश्री इनको कब मिला था, 1983 में मिला था, ठीक है। और यहाँ पे कालिदास सम्मान पुरस्कार, तो जल्दी से कमेंट करके बताइएगा कि यहाँ पर कालिदास सम्मान पुरस्कार, पद्मश्री पुरस्कार बताइएगा कि पद्मश्री पुरस्कार भूपेन_खक्कर को कब मिला था। और यहाँ पर इनको गुलाम मोहम्मद शेख को 1983 में मिला है। कालिदास सम्मान पुरस्कार इनको 2002 में मिला है और पद्म भूषण यहाँ पे 2014 में मिला है, ठीक है। चलिए, तो ये चीज़ आपकी यहाँ पर पुरस्कार भी पूरे ख़त्म हो गए हैं, कलाकृति भी ख़त्म हो गई है, बहुत अच्छे से मैंने आपको बता दिया है। कोशिश यही करूँगी कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा बहुत अच्छा मैटर दूँ कि आपका एक भी क्वेश्चन ना छूटे। तो एक की आपकी थ्योरी की क्लास होगी, एक आपकी यहाँ पर practice set तो चलेगा ही, पूरा ही practice set कराएंगे, ठीक है। तो सारे स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि यहाँ पर जो मैं पीजीटी का पेपर कराऊँ तो जितने भी स्टूडेंट हैं यहाँ पे टीजीटी वाले, तो ये मत सोचिएगा कि यहाँ पे पीजीटी का यहाँ पर नहीं करना है। तो आपको पहले बता देती हूँ कि यहाँ पे सारे ही सॉल्व करिए, क्योंकि आर्ट का संबंध है तो वो आर्ट का पेपर है, तो आर्ट का पेपर किसी से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो पीजीटी का पूरा solve paper कराऊँगी। अगर कोई स्टूडेंट आपको देख मतलब पीजीटी वाला है तो वो भी आप ज्वाइन करिएगा क्लास। यहाँ पे स्टार्टिंग से लेके बिल्कुल आपका स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक जितने भी पेपर हुए हैं वो सब करा करा दूंगी। एक हफ्ते के बीच में पूरा आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद फिर से आपकी practice set कराऊंगी, बाकी तो आपका practice set चलता ही रहेगा, ठीक है। तो सारे स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है तो सब लोग लाइक करिएगा ज़रूर, और बाकी आप लोग कमेंट बहुत कभी स्टूडेंट करते हैं तो यहाँ पे सब लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग सभी लोग कमेंट करिएगा। इतना तो टाइम निकाल सकते हैं कि कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो किसी से टॉपिक से रिलेटेड तो आप तब भी बताइएगा कमेंट करके, उसका भी सोल्यूशन तुरंत निकाला जाएगा। और यहाँ पर अगर आपका कोई भी टॉपिक बहुत ही ज़्यादा वीक है वो भी आप बताइएगा, उसको भी ज़्यादा जल्दी से पढ़ा दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अलग से टाइम निकाल के भी ज़रूर पढ़ा दूँगी, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आपकी पूरी क्लास खत्म हो रही है। अगर कुछ भी समझ में नहीं आया है तब भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अगेन thank you. चलिए ओके, thank you everyone. फिर मिलते हैं आपका क्लास नेक्स्ट जो दो बजे होती है, टाइम तो सबको पता ही है, यहाँ पे दो बजे और दस बजे, ठीक है। तो उसको भी याद रखिएगा और बाकी आप लोग टाइम क्लास टाइम से ज्वाइन करिएगा। चलिए अगेन thank you everyone.